ये बंदर ठंड के मौसम में गर्म पानी का मजा ले रहा है, बिल्कुल हम इंसानों की तरह। मिलिए जापानी macaque से, जिसे स्नो मंकी भी कहा जाता है। बंदर हमारे सबसे करीबी रिश्तेदार हैं, जिनसे हमारे डीएनए का लगभग 90 परसेंट हिस्सा मिलता है। लेकिन इसके अलावा भी स्नो मंकी वैज्ञानिकों को सालों से हैरान कर रहे हैं, इंसानों से मिलते जुलते अपने व्यवहार के कारण। उनकी सबसे मशहूर आदतों में से एक है उत्तरी जापान के ठंडे मौसम में प्राकृतिक गर्म झरनों में नहाना। उन्नीस में पहली बार एक स्नो मंकी को जिगोकुदानी के पास एक होटल के बाहरी गर्म झरने में नहाते देखा गया। जल्द ही दूसरे macaque भी शामिल होने लगे। इतना ही नहीं, स्नो मंकी बर्फ में खेलने के भी शौकीन होते हैं। उन्हें स्नोबॉल बनाकर पहाड़ियों से नीचे गिराते हुए देखा गया है। कुछ बर्फ को इकट्ठा करके गेंद की तरह बना लेते हैं और उसे इधर उधर घुमाते हैं। कभी कभी दूसरे बंदर उन्हें चुराने की कोशिश भी करते हैं।